Hello everyone, welcome to my channel. यहाँ पे Durga माँ का रीडिंग होने वाला है गाइस कि Durga माँ आपको क्या मैसेज दे रही हैं। ये कलेक्टिव रीडिंग रहेगी गाइस। आप जब भी भी देखेंगे, जिस समय देखेंगे, वो आपको कैपेबल रहेगी, आपको रेजोनेट करेगी, आपका हेल्प करेगी, छोटी चाहे बड़ी कुछ भी हेल्प करेगी करेगी ज़रूर। क्योंकि यहाँ पे एनर्जियाँ जो कलेक्टिव रीडिंग में कई निकल कर आती हैं, हज़ारों निकल कर आती हैं, तो आप आपसे जो रेजोनेट करता है वो सुन सकते हैं गाइस। देखते हैं आपके लिए क्या निकल कर आ रहा है कि Durga माँ आपको क्या मैसेज देना चाह रही हैं। यहाँ पे माता जी बोल रही हैं कि आप अब यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्स का कार्ड आया है, तो आप कहीं ना कहीं ऐसे अपने उद्देश्यों से भटक रहे हैं, अपने काम से भटक रहे हैं, अपने जो आप अपने हाथ में काम लिया है गाइस, प्रोजेक्ट लिया है, उद्देश्य लिया है, उसको आप कहीं ना कहीं निगलेक्ट कर रहे हैं, ध्यान नहीं दे रहे हैं उस पर, उसके उसको पूरा करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं गाइस। तो माता जी बोल रही हैं उस उद्देश्य पर, उस काम पर, उस प्रोजेक्ट पर आप ध्यान दीजिए। आप ध्यान नहीं लगा रहे हैं, ध्यान देंगे तभी आपको फाइनेंस रूप में सक्सेस और सफलता मिलेगी। अगर आप उद्देश्य पर ही ध्यान नहीं देंगे तो आपको सफलता और सक्सेस और पैसा कैसे मिलेगा। तो माता जी बोल रही हैं आप अपने वर्क पर, अपने कार्य क्षेत्र पर, अपने कार्य पर, प्रोजेक्ट पर खूब अच्छी तरह से ध्यान दो। तुम्हारा ध्यान भटक रहा है, अपने ध्यान को एकाग्र करके अपने काम पर, अपने उद्देश्य पर लगाओगे तो सफलता तुम्हारी कदम चूमेगी। फिलहाल इस समय आपके प्रोजेक्ट पर आपका ध्यान नहीं है गाइस, इसके लिए माता जी ने आपको याद दिलाया है कि अपने उद्देश्य पर, काम पर, प्रोजेक्ट पर वर्क करो, मेहनत करो, तभी आपको आगे सफलता मिलेगी guys. The high priestess, high priestess यहाँ पे ए, माता जी का एनर्जी यहाँ पे निकल कर आया गाइस, क्योंकि हाई प्रीस्टेस एक बहुत बड़ी यहाँ पे देवी मानी जाती हैं, बहुत बड़ी दैव्य शक्ति का कार्ड माना जाता है। तो आपके अंदर कोई ना कोई ऐसी Durga माँ बोल रही हैं कि तुम्हारे अंदर जो दैव्य गुण है, जो देवी गुण है, जो सद्गुण है, जो सत्कर्म है, उसको तुम बढ़ाने की कोशिश करो, अच्छे कर्म करो। यहाँ पे किसी किसी के लिए आ रहा है कि जो तुमने लॉ की पढ़ाई की है, जो तुमने जज की पढ़ाई की है, उसमें तुमको बहुत भारी मात्रा में सफलता, सक्सेस या न्यू जॉब मिल सकता है। एजुकेशन के क्षेत्र में आप जो भी अप्लाई किए होंगे गाइस, हाई डिग्री या फिर कोई ऐसा।
लॉ की डिग्री या जज की डिग्री, तो आपको ज़रूर से ज़रूर उसमें आपको माता जी बोल रही हैं सफलता मिलेगी। क्योंकि हाई प्रिस्टेस का कार्ड ही देवी का कार्ड होता है, तो Durga माँ इस रीडिंग में स्वयं आ गई हैं और आपको ब्लेसिंग दे रही हैं कि जो तुम पढ़ाई करोगे, जो तुम एजुकेशन लोगे, उसमें आपको भरपूर सफलता मिलेगी गाइस। बहुत ज़्यादा आपके अंदर दैवी शक्तियाँ भी हैं। यहाँ पे बोल रही हैं जो अच्छे कर्म है, सद्गुण है, उसको भी बरकरार रखो, उसको भी करते रहो, तुम्हारी लाइफ जो है बहुत ही बेस्ट होने वाली है गाइस। यहाँ पे कुछ लोग पैसे को लेकर बहुत ज़्यादा जगल कर रहे हैं गाइस। टू ऑफ पेंटिकल्स आया है तो आप पैसे को लेकर बहुत ज़्यादा आप परेशान हैं, बहुत ज़्यादा चिंतित हैं, ये समझ में नहीं आ रहा है। देवी माँ बोल रही हैं कि आप आर्थिक स्थिति को लेकर बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हैं। यहाँ पे आपके आर्थिक स्थिति बहुत अस्थिर है, यानी बहुत डेवलपमेंट नहीं कही जाएगी गाइस। यानी आर्थिक परेशानियाँ आपको तकलीफ दे रही हैं, आपको राह नहीं सूझ रहा है, मैं पैसा कमाने के लिए क्या करूँ, कैसे करूँ, जॉब भी नहीं हो सकता है, या किसी किसी के लिए व्यापार में बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, जिसके कारण देवी माँ बोल रही हैं कि ये सिचुएशन तुम्हारी स्थिति बनी हुई है तुम्हारे लाइफ में, तो उससे तुम परेशान मत हो, तुम उससे चिंतित मत हो, बल्कि इससे बाहर निकलने की कोशिश करो। देखिए पेंटिकल, ये पेंटिकल यहाँ पे बंद है, यानी आपका आर्थिक स्थिति आने का जाने का भी बंद है और आने का भी बंद है। तो जब आएगा ही नहीं तो जाएगा किधर से। तो आप यहाँ पे बोल रही हैं इस सिचुएशन से तुम बाहर निकलने की कोशिश करो, यानी कुछ ऐसी राह बनाओ जिससे कि तुम्हारे पास आय की अर्निंग हो, धन आए, तभी तो तुम खर्चा करोगे। यहाँ पे आय के स्रोत को बढ़ाने की कोशिश करो, जगल मत करो, दुविधा में मत रहो, रुको मत, थमो मत, बल्कि आगे बढ़ने की कोशिश करो। मान लो एक चीज़ से नहीं आ रहा है तो दूसरा चीज़ काम करने की कोशिश करो, आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ करने को करो, तब जाके आपके लाइफ में वो स्थिरता आएगी, सुदृढ़ता आएगी, आर्थिक विकास होगा गाइस। लेकिन इस स्टक स्थिति से बाहर निकलो, जगल मत करो, बाहर निकलने की का रास्ता ढूंढो। पेज ऑफ बॉन्ड, आप बहुत ही यंग एनर्जी हैं, आप बहुत ही जो एनर्जी देख रहे हैं गाइस, आप बहुत ही ज़्यादा यंग पर्सन हैं, बहुत ही ज़्यादा आप अंदर से क्रियाशील, बहुत ही एक्टिव, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल पर्सन हैं। यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, माता जी बोल रही हैं कि आप बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव, बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक, बहुत ही ज़्यादा आप क्रियाशील पर्सन हैं। आप हार्ड वर्क कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, लेकिन आपकी मेहनत का फल आपको बिल्कुल नहीं मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे माता जी ये भी बोल रही हैं कि सिचुएशन से बाहर निकलो, स्टक की स्थिति से बाहर निकलने की कोशिश करोगे तो तुम्हें सफलता और सक्सेस मिलेगी, क्योंकि तुम्हारे पास तुम्हारा दिमाग है, मेहनत है। तो ये लगाओ, ये अपने वर्क पर ध्यान दो, तब जाके तुम्हारे लाइफ में सक्सेस, सफलता, और बहुत ज़्यादा तुम्हारे लाइफ में स्थिरता आएगी, आपके आर्थिक स्थिति में, आपके जीवन में, आपके लाइफ में बहुत बहुत चीज़ें अच्छी आने वाली हैं गाइस। लेकिन इसके लिए माता जी बोल रही हैं तुमको ही मेहनत करना पड़ेगा, तुमको ही अपने उद्देश्य पर ध्यान देना पड़ेगा, तुम्ही को अपना कार्य करना पड़ेगा, स्टक की स्थिति से निकलना पड़ेगा, तभी तुम सक्सेस और सफल बनोगे गाइस। क्योंकि यहाँ पे हाई प्रिस्टेस का कार्ड आ गया तो Durga माँ आपके रीडिंग में स्वयं उपस्थित है, इसको ज़रूर से ज़रूर आप क्लेम करें। जय माता दी लिख के आप क्लेम कर सकते हैं, आपको एनर्जी और भी अधिक अट्रैक्ट करेगी गाइस। देखते हैं कि माता जी आपके लिए क्या गाइडेंस दे रही हैं। यहाँ पे रोमांस का कार्ड आया है गाइस, तो यहाँ पे माता जी ये बोल रही हैं कि आपके लाइफ में कोई नया जीवन साथी आने वाला है, जिसके लिए आप बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे कि मेरे लाइफ में कोई आए, नया जीवन साथी आ सकता है, न्यू लव आ सकता है, नया प्यार आ सकता है आपके लाइफ में। और यहाँ पे रोमांस का मतलब सिर्फ प्यार ही नहीं होता है गाइस, आपके इन लॉज का प्यार, आपके पेरेंट्स का प्यार, आपके माँ बाप का, भाई बहन का भी ये प्यार जो मिलेगा, आपका जो रिश्ता रहेगा अपने बच्चों से, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होने वाला है गाइस। यानी जो रीडिंग देख रहे हैं, आपका रिश्ता हर एक पर्सन से मजबूत होगा यहाँ पे। और किसी किसी के लाइफ में बहुत जल्दी से आपका लव वन या जीवन साथी मिलने वाला है, जिसको आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। मेडिटेशन ब्रिंग आंसर, यहाँ पे माता जी बोल रही हैं कि जो आप स्टक की स्थिति में हैं, जो बहुत ही ज़्यादा आपको समझ में नहीं आ रहा कि कौन सा रास्ता चुनूं, उसके लिए बहुत ही अच्छा माता जी सोल्यूशन दे रही हैं कि आप मेडिटेशन करिए, ध्यान लगाइए, और ये ध्यान ना माता जी के सामने बैठकर लगाइए, किसी मंदिर में जाकर लगाइए। अगर मंदिर नहीं जा सकते अपने घर के मंदिर में या एकांत में ही बैठकर मेडिटेशन करिए, ब्रिंग आंसर, आपको उत्तर स्वयं मिल जाएगा। Durga माँ आपके ख़राब सिचुएशन के लिए, स्टक के लिए ज़रूर से ज़रूर कुछ अच्छा आंसर देंगी, जिससे आपका बिगनिंग होगा, नई शुरुआत होगी। माता जी स्वयं बोल रही हैं। फॉरगिवनेस, यहाँ पे फॉरगिवनेस का कार्ड आया है, तो पुरानी बातों को भूलकर जो आप स्टक की स्थिति में हैं, जो तकलीफ़ें थी, दुख थे, उसको भूलकर आगे बढ़ने की कोशिश करिए। प्रेजेंट में जिएं, पास्ट में ना जिएं। पास्ट को फॉरगिव करिए और प्रेजेंट में जिएंगे तो आपके लाइफ में गाइस बहुत बहुत ज़्यादा सफलता, सक्सेस आने वाली है। यहाँ पर बहुत बहुत ज़्यादा सफलता आने वाली है। और ये माता जी बोल बोल रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा वेट किए हैं सफलता और सक्सेस के लिए तो आपको ज़रूर से ज़रूर मिलने वाला है।